नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार के DCLR ranking में ये जिला सबसे आगे। DLED संयुक्त प्रवेश परीक्षा का ऑनलाइन आवेदन शुरू। बीपीएससी अड़सठवीं परीक्षा देने से पहले जान ले ये नियम। मगध विश्वविद्यालय के डेढ़ लाख छात्रों का जनवरी के अंत तक जारी होगा रिजल्ट। गिल ने की बाबर आजम के रिकॉर्ड की बराबरी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार के DCLR ranking में ये जिला सबसे आगे। बिहार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा भूमि सुधार उप समाहर्ता यानी कि DCLR की ranking जारी की गई है, जिसमें बिहार के सुपौल के निर्मली के DCLR ने 9 में से तिरासी दशमलव एक पांच अंक हासिल करते हुए पहला स्थान पाया है। इसके साथ ही सूची में दूसरे स्थान पर उनहत्तर दशमलव एक नौ अंकों के साथ पूर्वी चंपारण के अरेराज के DCLR है और तीसरे स्थान पर चकिया के पदाधिकारी अठहत्तर दशमलव एक सात अंक के साथ है। वहीं इस लिस्ट में सबसे नीचे मुंगेर के हवेली खड़गपुर के DCLR सत्ताईस दशमलव एक एक अंकों के साथ एक सौ एकवें स्थान पर है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रदेश के करीब तीन दर्जन अनुमंडल ऐसे हैं जहां के DCLR के द्वारा पचास फीसदी काम भी पूरा नहीं किया गया है। DLED संयुक्त प्रवेश परीक्षा का ऑनलाइन आवेदन शुरू। DLED संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2023-25 देने के इच्छुक अभ्यर्थियों के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया बुधवार यानी कि आज से शुरू हो गई है। बता दें कि इसमें आवेदन करने की अंतिम तारीख 8 फरवरी तक निर्धारित की गई है, यानी कि इच्छुक अभ्यर्थी 8 फरवरी तक ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आवेदन करने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत आती है तो इसके लिए एक हेल्पलाइन नंबर छह दो छह आठ शून्य छह दो एक दो नौ और छह दो छह आठ शून्य तीन शून्य नौ तीन नौ जारी किया गया है, जिस पर अभ्यर्थी संपर्क कर अपनी समस्या को सुलझा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसकी परीक्षा भी ऑनलाइन ही आयोजित की जाएगी, जिसमें कुल 120 प्रश्न होंगे और इस परीक्षा के जरिए कुल 30,700 सीटों पर नामांकन ली जाएगी। बिहार में अब शराब धंधेबाजों को डर्ट बाइक से खदेड़ेगी उत्पाद पुलिस। बिहार में अब शराब तस्करी पर रोक लगाने के लिए उत्पाद पुलिस के द्वारा नई तरकीब निकाली गई है। बता दें कि अब वैसे शराब तस्कर जो कच्ची सड़कों पर लहरिया कट बाइक चलाकर भाग जाते हैं, उन्हें अब बिहार मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग के उत्पाद विभाग के पुलिस कर्मियों के द्वारा डर्ट बाइक की मदद से खदेड़ते हुए पकड़ा जाएगा। जानकारी के लिए बता दें कि विभाग के द्वारा पांच डर्ट बाइक को खरीदने के लिए निविदा निकाली गई है और इसके लिए तीन एजेंसियों से तीन फरवरी तक प्रस्ताव मांगा गया है। मालूम हो कि यह बाइक कीचड़ और रेत जैसी जगहों पर भी आसानी से चल लेती है और साथ ही इसका लुक भी अन्य बाइक की तुलना में काफी अलग होता है। इस बाइक की मदद से शराब धंधेबाजों को पकड़ने में उत्पाद पुलिस को काफी आसानी मिलेगी।
बोधगया में 27 जनवरी से तीन दिवसीय बौद्ध महोत्सव का आयोजन। 27 जनवरी से बिहार के बोधगया में तीन दिवसीय बौद्ध महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। यानी कि बोधगया में 27 जनवरी से 29 जनवरी तक उत्सव का माहौल रहने वाला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस महोत्सव का उद्घाटन 27 जनवरी यानी कि शुक्रवार की शाम मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा की जाएगी। वहीं इस दौरान लोग मंच से गायक कैलाश खेर के गीत संगीत का मजा भी उठा सकेंगे। मेरी जानकारी के अनुसार इस महोत्सव में कुल छह देशों के कलाकारों के द्वारा अपनी कलाकारी दिखाई जाएगी और साथ ही स्थानीय कलाकारों व कस्तूरबा गांधी विश्वविद्यालय की बच्चियों भी अपनी कला का प्रदर्शन करती दिखाई देने वाली हैं। इस दौरान गया शहर के लोगों के लिए परिवहन की सुविधा भी उपलब्ध करवाई जाएगी और साथ ही लगभग नौ राज्यों के सांस्कृतिक पहचान वाले सामानों की दुकानें भी यहां मौजूद होगी, जिसे ग्रामश्री मेला के नाम से जाना जाएगा। इस बात की जानकारी डीएम डॉक्टर त्यागराजन के द्वारा दी गई है। बीपीएससी अड़सठवीं परीक्षा देने से पहले जान ले ये नियम। अगर आप भी बीपीएससी अड़सठवीं परीक्षा देने वाले हैं तो इससे पहले कुछ जरूरी नियम जान ले। बता दें कि परीक्षा नियंत्रक रवि भूषण के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार परीक्षार्थियों को परीक्षा केंद्र पर साढ़े नौ बजे सुबह से प्रवेश दिया जाएगा और परीक्षा प्रारंभ होने के एक घंटे पहले प्रवेश द्वार बंद कर दिया जाएगा। परीक्षा खत्म होने के बाद परीक्षार्थी के सामने ही ओएमआर सीट को सील कर दिया जाएगा। इसके साथ ही इस बार अगर ओएमआर सीट पर व्हाइटनर या इरेजर चलाए जाते हैं तो नेगेटिव मार्किंग की जाएगी, इसलिए व्हाइटनर या इरेजर परीक्षा केंद्र पर ले जाना सख्त मना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीपीएससी अड़सठवीं परीक्षा के लिए चार लाख ग्यारह हजार अभ्यर्थियों के द्वारा आवेदन किया गया है। वैशाली में हुए विरोध पर उप मुख्यमंत्री ने दी सफाई। बीते दिन मंगलवार को बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव वैशाली के राघोपुर विधानसभा क्षेत्र पहुंचे, जहां स्थानीय लोगों के द्वारा खराब शराब, बदहाल शिक्षा व्यवस्था सहित कई मुद्दों को लेकर जोरदार विरोध किया गया, जिसके बाद उप मुख्यमंत्री के द्वारा मंच से इस बारे में सफाई देते हुए लोगों से कहा गया कि पहले हम भी विपक्ष के नेता थे, अभी हमें सरकार में आया हुआ चार महीना हुआ है और हम सभी क्षेत्र पर अपना ध्यान बनाकर रखे हुए हैं। शिक्षा विभाग भी अपना काम कर रही है, शिक्षा विभाग टीचर पर भी ध्यान रख रही है और मास्टर लोगों पर भी ध्यान रख रही है। अब हर चीज के लिए नई नीति बनाया जा रहा है, जिसमें विभाग के पास भी ताकत होगा कि वह शिक्षकों के खिलाफ कार्रवाई कर सके। बस कुछ ही दिन में नीति बन जाएगा और फिर पास हो जाएगा, उसके बाद बेईमान शिक्षक के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। बिहार में महिला सिपाहियों द्वारा बुजुर्ग की बर्बर पिटाई पर मानवाधिकार आयोग सख्त। बिहार के कैमूर में 20 जनवरी 2023 को दो महिला सिपाहियों के द्वारा 70 वर्षीय बुजुर्ग शिक्षक की बीच बाजार में सार्वजनिक रूप से पिटाई करने वाला वीडियो को देख राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग काफी सख्त नजर आ रहा है। बता दें कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के द्वारा इस मामले का संज्ञान लेते हुए राज्य सरकार से जवाब मांगा गया है कि अब तक दोनों महिला पुलिसकर्मियों के खिलाफ क्या कार्रवाई की गई है। दरअसल 20 जनवरी को पीड़ित शिक्षक स्कूल जा रहे थे, लेकिन रास्ते में उनकी साइकिल फिसल गई और वे सड़क पर गिर गए, जिस वजह से कुछ देर ट्रैफिक जाम हो गया। इस बीच वहां तैनात दोनों महिला पुलिसकर्मियों ने उनकी बर्बर तरीके से पिटाई कर दी, जिसके बाद शिक्षक की पिटाई का वीडियो वायरल हो गया।
बिहार पुलिस पदाधिकारियों के प्रमोशन की तैयारी। सामान्य प्रशासन विभाग के निर्देश पर मुख्यालय के द्वारा बिहार पुलिस के इंस्पेक्टर और समक्ष पदाधिकारियों की पदोन्नति को लेकर इससे संबंधी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें कि इसके लिए सेवा पुस्तिका का रिकॉर्ड अपडेट किया जा रहा है। इसके साथ ही अगर किसी पदाधिकारी के खिलाफ विभागीय कार्यवाही लंबित है तो उसे भी अपडेट किया जा रहा है और साथ ही अगर किसी पुलिसकर्मी को कोई दंड दिया जा चुका है तो उसका भी ब्यौरा अपडेट किया जा रहा है। प्रमोशन के संबंध में पुलिस मुख्यालय के एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा सभी प्रभागों को एक पत्र जारी कर निर्देश दिया गया है कि वे सभी पुलिस निरीक्षक एवं समक्ष कोटि के पदाधिकारियों की सेवा पुस्तिका एवं गोपनीय रिपोर्ट के साथ साथ आरोप की स्थिति का ब्यौरा अपडेट कराकर तैयार रखें। मगध विश्वविद्यालय के डेढ़ लाख छात्रों का जनवरी के अंत तक जारी होगा रिजल्ट। मगध विश्वविद्यालय के छात्रों के द्वारा काफी कोशिश करने के बाद उनकी कोशिश सफल होते नजर आ रही है। दरअसल मगध विश्वविद्यालय के डेढ़ लाख छात्राओं का स्नातक पार्ट एक सत्र 2019 से 20 और पार्ट दो सत्र 2018 से 21 का लंबित रिजल्ट जनवरी महीने के आखिर तक जारी कर दिया जाएगा। बता दें कि अब परीक्षा शाखा के पास तैयार रिजल्ट उपलब्ध होने लगा है। मगध विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर आनंद कुमार सिंह के द्वारा दिए गए दावे के अनुसार पहले कॉमर्स संकाय का रिजल्ट जारी किया जाएगा, उसके बाद साइंस और फिर आर्ट्स का रिजल्ट जारी किया जाएगा। ये सभी रिजल्ट मगध विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जारी किए जाएंगे। Patna high court ने मदरसों की जांच के लिए दिए आदेश। Patna high court के चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ के द्वारा राज्य के अनुदानित दो हजार चार सौ उनसठ मदरसों की जांच को लेकर अलाउद्दीन बिस्मिल की ओर से दायर जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए राज्य के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव को जाली कागजात पर मदरसों को दी गई मान्यता पर दर्ज प्राथमिकी पर जांच करने का निर्देश दिया गया है। दरअसल याचिकाकर्ता के अधिवक्ता राशिद इजहार के द्वारा कोर्ट को बताया गया कि सीतामढ़ी जिले में फर्जी कागजात पर करीब अट्ठासी मदरसों ने सरकारी अनुदान लिया है, इसलिए इन सभी के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की जाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब इस मामले पर कोर्ट के द्वारा अगली सुनवाई 14 फरवरी 2023 को की जाएगी। अवैध खनन रोकने को विभाग पुलिस बल गठित करेगा, डॉक्टर रामानंद यादव। राज्य में अवैध खनन रोकने और गड़बड़ी होने पर कार्रवाई करने के लिए बीते दिन प्रदेश राजद कार्यालय में सुनवाई कार्यक्रम के दौरान डॉक्टर रामानंद यादव के अनुसार खान विभाग द्वारा अलग से पुलिस बल का गठन किया जाएगा। इसके लिए सरकार के स्तर से सारी प्रक्रिया की जा रही है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि राज्य में मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के नेतृत्व में राज्य सरकार के द्वारा आम लोगों के हित में सभी कार्य सक्रियता के साथ किया जा रहा है। इस दौरान डॉक्टर रामानंद यादव का सहयोग प्रदेश प्रवक्ता एजाज अहमद, महासचिव संजय यादव, निर्भय कुमार आम्बेडकर, शिवेंद्र कुमार तांती, मनोज यादव व अन्य नेताओं ने सहयोग किया।
बिहार के मंत्री आलोक मेहता को धमकी देने के मामले में दो पर केस। बिहार के राजस्व एवं भूमि सुधार व गन्ना उद्योग मंत्री आलोक मेहता को जान से मारने की धमकी वाले मामले को लेकर मंत्री की लिखित शिकायत के आधार पर सचिवालय थाने में दो पर केस दर्ज किया गया है। बता दें कि जिन दो लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया गया है उनके नाम दीपक पांड्या और पप्पू त्रिपाठी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मंत्री आलोक मेहता को दो नंबर से कॉल कर उन्हें भद्दी भद्दी गालियां और जान से मारने की धमकी दी गई थी, जिसके बाद मंत्री के द्वारा शिकायत दर्ज करवाई गई थी। इसी को लेकर बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा जननायक कर्पूरी ठाकुर स्मृति संग्रहालय में कला संस्कृति एवं युवा विभाग द्वारा आयोजित समारोह में कहा गया है कि हाँ, मुझे इस बात की जानकारी मिली है, इस संबंध में आगे की कार्रवाई की जा रही है। उन्होंने कहा कि एक एक पहलू की तहकीकात से कार्रवाई की जाएगी। स्वास्थ्य व्यवस्थाओं को लेकर एक्शन में Tejashwi यादव। स्वास्थ्य व्यवस्थाओं को लेकर एक्शन में Tejashwi यादव। राज्य के स्वास्थ्य व्यवस्थाओं को सुधारने के लिए बिहार के उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री Tejashwi यादव पूरे एक्शन में नजर आ रहे हैं। इसी कड़ी में स्वास्थ्य विभाग के द्वारा बड़ा फैसला लिया गया है, जिसके तहत अब राज्य के सरकारी अस्पतालों में आपातकालीन सेवा के लिए इमरजेंसी मेडिकल टीम का गठन किया जाएगा। इसके साथ ही शाम में चलने वाली ओपीडी सेवा को देखते हुए अब अस्पतालों में दूसरे शिफ्ट के लिए भी अलग से रजिस्ट्रेशन शुरू किया जाएगा। यानी कि अब जिस सरकारी अस्पतालों में शाम के समय भी डॉक्टर की सेवा बहाल होती है, वहां अब शाम के समय में मरीजों को ओपीडी में डॉक्टरों से इलाज करवाने के लिए अलग से रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत की ओर से आदेश जारी कर दिया गया है। गिल ने की बाबर आजम के रिकॉर्ड की बराबरी। बीते दिन मंगलवार को होलकर क्रिकेट स्टेडियम में न्यूजीलैंड के खिलाफ तीसरा और अंतिम मैच में भारत के सलामी बल्लेबाज शुभमन गिल के द्वारा चौथा वनडे शतक लगाया गया। इसके साथ ही गिल ने बाबर आजम के एक रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। बता दें कि गिल ने न्यूजीलैंड के खिलाफ इस सीरीज में कुल 360 रन बनाए, जिसके लिए प्लेयर ऑफ द मैच भी उन्हें चुना गया। इस मामले में उन्होंने बाबर आजम की बराबरी कर ली। दरअसल वर्ष दो हज़ार सोलह में बाबर ने वेस्टइंडीज के खिलाफ खेलते हुए तीन वनडे मैचों की सीरीज में तीन सौ साठ रन बनाए थे। वहीं अब गिल ने भी 360 रन बनाकर इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर शामिल हो गए हैं। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी बुधवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुसरत बनु, रवि कुमार राम, रंजीत मिश्रा, मृत्युंजय कुमार, कुमारी संजना, कुश कुमार यादव, प्रमोद राम, असरफी मंडल, कन्हैया कुमार, रविशंकर, अखिलेश यादव, पवन सिंह, कविता कुमारी, नुन्नू गोलू कुमार, जीवनाथ मंडल, प्रिंस कुमार पीयूष। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव के आने के बाद स्वास्थ्य व्यवस्था में पहले की तुलना में कितना सुधार आया है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।